प्रेंड्स बहुत बहुत स्वागा थे आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पे आज में आपको यह पर्टिकुलर बेंग की यह पर्टिकुलर सर्वीस कैसे अवैल करते हैं उसके बारे में बताऊंगा जैसे कि फ्रेंड्स यह सर्वीस अवैल करने के लिए आपको वो बेंग की ब्रांच के जाना हो रहा है और वहाँ से आपको service request form ओके यह particular service avail करने का जो form रहता है उसको बोलते service request form या multipurpose form या simple आपको वो branch को जाके बताना है कि मुझे यह particular service avail करनी है तो उसके related मुझे form दीजी तो वहाँ से आपको form मिलेगा तो friends वो form कैसा रहता है और उसको कैसे भरते है उसके बारे मैं आज आपको बताऊगा तो चलिए friends देखते है वो form कैसा रहता है और उसको कैसे feel करते है चलिए देखते है तो friends यहाँ पे साखा का branch का नाम आएगा यहाँ पे date आएगी यहाँ पे अपना नाम लिख देंगे यानि आपका जो नेम है अकाउंट में और यहाँ पे आपका एकाउंट नमबर लिख देंगे ओके आपके एकाउंट में पेनकाड एड या अपडेट कराने के लिए आप दस नमबर पे टिक करेंगे यहाँ पे देखे friends for update of pen card record यहाँ पे अपना pen card नमबर लिख देंगे और friends वहाँ पे आपको photocopies यानि आपको pen card की xerox वहाँ पे देनी होगी as well as आपकी pen card की original copy ओके यानि original pen card वहाँ पे verify कराने के लिए आप लेके जाएंगे और last man yours faithful UK यहाँ पे आप अपना signature करेंगे यानि आपने account open कराते समय जो signature किया रहेगा वही आपको यहाँ पे करना पड़ेगा नहीं तो आपका वो form वहाँ रिजेक्ट हो चकता है अगर आपका current account है ओके यानि proprietorship account है या partnership account है तो यहाँ पे वो आपका proprietorship वाला वो symbol लगाएंगे या partnership वाला symbol लगाएंगे और बीच में आप अपना signature करेंगे नीचे अपना applicant name यानि आपका name लिखेंगे और last में आपका mobile number लिखेंगे ओके तो friends I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और friends अगर आप ये चैनल पे नए है तो please चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेरे आने वाले नए वीडियो का notification सबसे पहले आपको आपके mobile के उपर मिल जाएं ऐसा ही interesting and informative वीडियो बनाता रहोंगा बने रहे है देखते रहे है keep watching and thanks for watching